हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरे चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं एक टेबलेट का रिव्यू करने जा रहा हूं जिसका नाम है Ciplox 500 mg। Friends, इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस मेडिसिन का यूजेज कैसे करते हैं और इसके डोजेज क्या है, side effects क्या है और इसमें क्या क्या विशेष सावधानियां हमें रखनी चाहिए, ये हम इस वीडियो में जानेंगे। तो इस वीडियो में आप अंत तक बने रहिए। फ्रेंड्स, इस मेडिसिन का नाम है Ciplox 500 mg, ये टेबलेट है और इसका कंपोजिशन है सिप्रोफ्लॉक्सासिन हाइड्रोक्लोराइड। फ्रेंड्स, यह मेडिसिन जो है सिप्ला फार्मा के द्वारा बनाई हुई है। फ्रेंड्स, यह एक एंटीबायोटिक मेडिसिन है और इसका उपयोग बैक्टीरियल इन्फेक्शन को रोकने के लिए डॉक्टरों द्वारा दी जाती है। फ्रेंड्स, इसकी प्राइस की दाम प्राइस की बात करें तो फ्रेंड्स थर्टी नाइन रुपीज़ है और ये टेन टेबलेट के स्किप में आता है, देख सकते हैं एक पत्ता में टेन टेबलेट होता है फ्रेंड्स। और ये जो Ciprofloxacin जो कंपोजिशन है फ्रेंड्स, तो ये इसके लिए फ्रेंड्स Ciprofloxacin Tablet जो है टेबलेट के फॉर्म में भी आता है, इंजेक्शन के भी फॉर्म में आता है, आई ड्रॉप या ईयर ड्रॉप के रूप में भी उपलब्ध है। लेकिन हम इस वीडियो में सिर्फ Ciplox 500 mg tablet के बारे में ही जानकारी प्राप्त करेंगे। फ्रेंड्स, अब चलते हैं इसके यूजेज के बारे में। फ्रेंड्स, तो इसके यूजेज है टाइफाइड में आप इसके यूज डॉक्टरों द्वारा दिया जाता है। फ्रेंड्स, मूत्र मार्ग में इन्फेक्शन के लिए, श्वसन नली में इन्फेक्शन के लिए, हड्डियों हड्डियों के जोड़ों में इन्फेक्शन हो, घाव हो, उसके लिए भी यूज किया जाता है। दस्त हो, कान में इन्फेक्शन हो जिससे दर्द या सूजन हो, पेशाब में जलन इत्यादि में भी डॉक्टरों द्वारा इस मेडिसिन को दिया जाता है। फ्रेंड्स, इसके डोजेज की बात किया जाए तो फ्रेंड्स वयस्क में यानी एडल्ट में ढाई सौ से पाँच सौ एम जी दिन में दो बार आप खाने के बाद दे सकते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, और बच्चों में देखा जाए तो पाँच से पंद्रह एम जी पर के जी के हिसाब से दिन में दो बार डॉक्टरों द्वारा दिया जाता है फ्रेंड्स। और इसके साइड इफ़ेक्ट की बात किया जाए तो फ्रेंड्स इसमें इसके अगर साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो फ्रेंड्स मितली आना, पेट दर्द, सिर चकराना या सिर दर्द या कंफ्यूजन जैसा हो सकता है, या मिर्गी या शरीर पे फुंसी जैसे चकते निकल जाते हैं। फ्रेंड्स, आंखों के सामने अंधेरा भी छाना इसकी साइड इफ़ेक्ट है। यहाँ तक कि जोड़ों में दर्द भी हो सकता है। कुछ समय के लिए रक्त में यूरिया का स्तर भी बढ़ जाता है। सुस्ती, घबराहट आदि इसके दुष्प्रभाव हो सकते हैं फ्रेंड्स।
और इसमें सावधानियाँ क्या लेना है फ्रेंड्स, तो दो वर्ष से कम उम्र के बच्चों में इसको, इस मेडिसिन का यूज नहीं करना है फ्रेंड्स। प्रेगनेंसी में तथा दुग्धावस्था में भी ये सेफ नहीं माना जाता है फ्रेंड्स। बच्चों में यह मेडिसिन तभी जाती, दी जाती है फ्रेंड्स जिससे जब इनसे होने वाली लाभ जो है, इनसे फ़ायदे जो है मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट से बहुत अधिक हो, तब इसको दिया जा सकता है बच्चों में। इसके अतिरिक्त किसी को मिर्गी का दौरा भी पड़ पड़ता हो तो इस मेडिसिन को नहीं देनी चाहिए फ्रेंड्स। साठ साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों में सावधानी से या अति आवश्यक होने पर ही इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए फ्रेंड्स। इस दवा को लेने के बाद अल्कोहल का यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस दवा के प्रभाव को अल्कोहल जो है क्या कर देता है, कम कर देता है फ्रेंड्स। तो इस वीडियो में आपको ये वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स और ये इन्फेशन इन्फॉर्मेशन फ्रेंड्स आपको कैसी लगी, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि कभी ऐसे ही मैं वीडियो हमेशा लाता रहूँगा फ्रेंड्स। और इस मेडिसिन का यूज आप बिना डॉक्टर के द्वारा आपको नहीं लेना है फ्रेंड्स, ये विशेष सावधानियाँ आप याद रखिएगा।